नमस्कार दोस्तों, मैं हूं Dr. Savyasachi Saxena, director and owner of Neo ENT Clinic, Indirapuram, Ghaziabad, also working as head of Department of ENT in Fortis Hospital, Noida. Uh, today I am going to speak a little bit about ear blockage या कान बंद हो जाना, जो बड़ी कॉमन समस्या है, मेरे कान बंद हो गए हैं। आजकल की लाइफस्टाइल में जब हमें बहुत ज़्यादा कान का यूज़ हो गया, कान बेचारा बड़ा एक नेग्लेक्टेड ऑर्गन हुआ करता था, but thanks to online working हमारा कान बहुत ही इंपॉर्टेंट हो गया इस समय। एवरीथिंग इज़ ऑनलाइन, हर कोई दिन में सात से आठ घंटे ईयरफोन्स हेडफोन्स लगा के रहता है, तो उस समय अब कान की वैल्यू लोगों को आनी शुरू हो गई है। They were it was taken as for granted for so long. अब कान बंद होना क्या होता है या कान ब्लॉकेज क्या होता है, इससे पहले समझ लेते हैं हमारे कान क्या होता है। हमारा कान तीन हिस्सों में बना होता है, एक्सटर्नल ईयर, मिडिल ईयर और इनर ईयर। इसके बारे में वैसे मैं आपको पहले भी बता चुका हूँ, बट एक छोटा सा ब्रीफ बता देता हूँ। एक्सटर्नल ईयर होता है जो ये पर्दे से लेके कान के ड्रम तक का हिस्सा होता है, बीच में कैनाल होती है। मिडिल ईयर होता है जो कान के पर्दे से लेके इनर ईयर जो ये ब्रेन का पार्ट होता है वहाँ तक जाता है। इसके अंदर सुनने की तीन हड्डियाँ होती हैं जो हमारे आने वाली आवाज़ को और प्रोनाउंस करके अंदर ट्रांसफ़र करती हैं। इसके अलावा इनर ईयर होता है जो एक्चुअली में ब्रेन का ही पार्ट होता है। ये क्या करता है, ये साउंड एनर्जी जो बाहर से आ रही होती है उसको इलेक्ट्रिकल एनर्जी में कन्वर्ट करके अंदर नर्व्स के रूप में साउंड को पहुंचाता है, क्योंकि ब्रेन तो हमारा सिर्फ इलेक्ट्रिकल एनर्जी ही परसीव करता है, तो इसका काम उस साउंड को इलेक्ट्रिकल एनर्जी में कन्वर्ट करना होता है। इसके अंदर दो ऑर्गन्स होते हैं, सुनने के भी और बैलेंस के भी। उसके बारे में हम बाद में बात करेंगे कभी। आज आ जाते हैं blocked ear के बारे में। सबसे कॉमन blocked ear प्रॉब्लम होती है ear wax होना। Ear wax होना, वैक्स हमारी बॉडी का एक नेचुरल प्रोडक्ट है जो कान के लुब्रिकेशन के लिए नेचर ने बनाया है। हमारे कान में थोड़ा-थोड़ा ऑयल हमेशा बनता है जिससे कान की म-, जो स्किन होती है वो मॉइस्चराइज रहती है। साथ में जब इंसान जंगलों में रहता था तो बड़ा इंपॉर्टेंट काम करता था कि कान में, मान लीजिए आप जंगल में लेटे हुए, ज़मीन पे लेटे हैं, कोई चींटा कीड़ा अगर कान में घुस गया तो वैक्स उसको वहीं ट्रैप कर लेता था, अंदर जाने नहीं देता था, और उस वजह से आपका कान का पर्दा या ईयर ड्रम जो होता था वो डैमेज नहीं हो पाता था। तो ये वैक्स आजकल नेग्लिजेंट हो गया, बट जिस समय जंगलों में आदमी रहते थे तब तो ये बड़ी काम की चीज़ थी ही थी। आज भी जिनको वैक्स की प्रॉब्लम होती है, एक्सेस नहीं, लो, जिनको जिनको वैक्स नहीं बनता है वो कान में ड्राइनेस से परेशान रहते हैं, इसलिए लुब्रिकेशन के लिए वैक्स बड़ा ज़रूरी होता है। एक और बड़ी वजह बताना चाहूँगा मैं कान ब्लॉकेज होने की, कि जब से ऑनलाइन काम शुरू हुआ है तो लोगों का ईयरफोन हेडफोन का यूज़ शुरू हो गया। What it does is कि आप जब कान में पहुँचते हैं, हमारा कान का जो वैक्स होता है सिर्फ आउटर वन थर्ड में बचता है और वो वहाँ से बड़े आसानी से ऑटोमेटिकली निकल भी जाता है। बट अगर आप पहनते रहते हैं कान के अंदर ईयरफोन हेडफोन, तो वो अंदर वैक्स पुश हो जाता है। जब वो एक बार अंदर पुश हो जाता है तो फिर वो निकल नहीं पाता और फिर वो एक्ट एज ए सीड और उसके ऊपर और वैक्स इकट्ठा होना शुरू हो जाता है।
इसके अलावा कुछ लोगों को आदत होती है डेली कान बैठ के साफ करने की, which is actually not good. It's really not good because उससे दो प्रॉब्लम होती है। एक तो आप उसको कान is a very delicate organ, आप उसको डैमेज कर सकते हैं। सेकेंडली, आप अगर अननेसेसरी वैक्स या गंदगी को अंदर पुश कर रहे हैं और उसको और जमने का मौका दे रहे हैं। आप उसे ना करें, कान ऑटोमेटिक क्लीन होता है। अगर कभी ज़रूरत पड़ रही है तो नियर बाय डॉक्टर को दिखाएं, he will be more of help to you. Problem तब आती है जब वैक्स बहुत ज़्यादा बन जाता है। नॉर्मली हमारे कान की जो स्किन होती है वो इस तरह से बनी होती है कि जो भी एक्स्ट्रा वैक्स बनता है वो अपने आप झड़ के बाहर गिर जाता है। But if you keep on using earphones for very long, headphones earphones आप ज़्यादा लगाते हैं, कान में छेड़छाड़ आप ज़्यादा करते हैं, या मान लीजिए कुछ गंदगी अंदर कान में गिर गई जाके और उसके ऊपर वैक्स इकट्ठा होना शुरू हो गया, तब वो कान में प्लगिंग हो जाती है, कान में वैक्स इकट्ठा हो जाता है और उस कंडीशन में फिर आपको कान बंद बंद या महसूस होने लगते हैं। घरेलू उपचार होते हैं इसके लिए। आपने तेल डाल लिया, ना दादी नानी का नुस्खा है कि तेल डाल लिया, उसके बाद कान की सफाई कर ली, बात बन गई, काम हो जाता है, ठीक है। नहीं काम हो जाता है तो over the counter wax drops भी मिलती होती हैं, वो डालकर आप इस्तेमाल कर सकते हैं। अगर उन सबसे भी बात नहीं बन पाती है देन आप अपने near by Ent Specialist को विजिट करें, वो सक्शन करके, सिरिंजिंग करके, वॉश करके हो सकता है आपका वैक्स निकाल दें और मोर और लेस प्रॉब्लम आपकी सॉल्व हो जाती है। इसके अलावा और कारण हो सकते हैं कान में वैक्स होने के, kaan band hone के या ईयर ब्लॉकेज के, जैसे कान में फंगस हो जाना, कान में पानी चला जाता है तो ये फंगस के लिए मॉइस्चर का, फंगर के फंगस को ऐसा एनवायरनमेंट बड़ा पसंद आता है और वहाँ पे फफूंदी ग्रो कर जाती है। अगर वो होती है तो उसमें कान बंद होने के साथ साथ आपको खुजली भी होगी और ऐसा भी हो सकता है कि कान से पानी भी फील होना शुरू हो। उस केस में कान की प्रॉपर क्लीनिंग चाहिए होती है और एंटी फंगल ड्रॉप्स डालनी भी पड़ती हैं। कभी-कभी ये समस्या हो सकता है कि आपके कान के पर्दे में छेद हो तो ये उससे ज़्यादा जुड़ी हुई होती है, उसमें पर्दे के छेद का ट्रीटमेंट भी किया जाता है जिसमें सर्जरी या ईयर ड्रॉप्स दी जाती हैं। इसके अलावा एक और प्रॉब्लम होती है कान बंद होने की, जैसे आप हिल स्टेशन पे चले जाएं या आप एयरप्लेन में चले जाते हैं, स्पेशली अगर उस समय आपका कोल्ड कफ हो रहा है या सर्दी जुकाम हो रहा है तो आपकी कान बंद हो जाते हैं। ये क्यों हो जाता है भाई, आप हिल स्टेशन पे जाने पे कान क्यों बंद हो जाते हैं? इसका रीज़न होता है नाक, नॉट द ईयर. हमारे नाक और कान के बीच में एक ट्यूब होती है जिसको बोलते हैं यूस्टेचियन ट्यूब। वो हमारे नाक को कान से जोड़ती है जिससे कि कान का वेंटिलेशन होता है। उसका जो ईयर वाला पार्ट होता है वो तो बोनी होता है, बट नोज़ वाला पार्ट कार्टिलेजिनस होता है, इलास्टिक के तरह होता है। ये खुलती बंद होती रहती है। इसका काम क्या होता है, कान तक हवा पहुंचाएगी, बट ये परमानेंट खुली नहीं रह सकती। अगर ये परमानेंट खुली रहेगी तो आप जो भी कुछ खाएंगे पिएंगे सब कुछ कान में जाना शुरू हो जाएगा। तो नेचर ने ऐसा बना रखा है कि जब आप खाते पीते हैं तो ये बंद हो जाती है, आप जब सांस लेते हैं खुल जाती है और कान में हवा जाती है। प्रॉब्लम तब आती है जब आपको आप, आप हिल स्टेशन पर जाते हैं, तब क्या होता है, प्रेशर डिफरेंस की वजह से नाक से कान तक प्रेशर ट्रांसफ़र नहीं हो पाता है और वो ट्यूब प्रेशर डिफरेंस की वजह से बंद पड़ जाती है। जब वो बंद हो जाती है तो कान में हवा नहीं जाती और कान में वेंटिलेशन अगर नहीं होगा तो आपको कान ब्लॉक ब्लॉक फील होने लगता है। ये समस्या उन लोगों में ज़्यादा प्रोनाउंस हो जाती है जो उस समय सर्दी जुकाम से ग्रसित होते हैं। जिनको सर्दी जुकाम हो रखा होता है उनकी इनर ट्यूब नाक के पीछे सूजन वैसे ही आ रखी है, सर्दी जुकाम घुस के कान में गया, ट्यूब बंद हो गई, वो बिल्कुल ही खुलने नहीं आती है, तब परेशानी सबब बनती है। क्या करना होता है ट्रीटमेंट? घरेलू उपचार कुछ इसमें ये होते हैं कि आप नाक से स्टीम लेना शुरू कीजिए, नाक और मुंह से खोल के स्टीम लीजिए, दो से तीन मिनट स्टीम दो से तीन बार लीजिए। उसको करने के बाद एक वेलसेल्वा मैन्यूवर होता है, नाक बंद करके ये कीजिए, कान आपके खुल जाते हैं उससे। इससे बात नहीं बनती है तो फिर आपको नेज़ल ड्रॉप दिया जा सकता है, सलाइन नेज़ल ड्रॉप आप डाल लें। इसके बाद भी अगर बात नहीं बन रही है तो अपने डॉक्टर को विजिट करें, डॉक्टर एग्जामिन करके देख लेंगे पर्दे के मूवमेंट कैसा है, वो ठीक कर दिए, वो वो अगर मूवमेंट कम है उसका तो उसका इलाज शुरू कर दिया जाएगा। ट्रीटमेंट में क्या होता है, नेज़ल ड्रॉप्स दी जाती हैं, सलाइन ड्रॉप या कुछ नाक को डीकंजेस्ट करने के लिए जाइलोमेटाजोलिन जैसे ड्रॉप्स होती हैं वो देते हैं। उनसे बाद नहीं बात बनती है तो कुछ स्टेरॉइड स्प्रे दिए जाते हैं या फिर कुछ स्टेरॉइड्स या एंटी एलर्जिक्स खाने के लिए भी दिए जाते हैं और मोर और लेस प्रॉब्लम ये सेटल हो जाती है। हाँ, बट ये है कि अगर ये प्रॉब्लम एक बार आती है तो 10 से 15 दिन लेकर ही जाती है, इसलिए परेशान ना हो, 10 से 15 दिन लगेंगे। अगर चबाने में, हाँ, इसमें च्युइंगम चबाना भी हेल्प करता है, थोड़ा च्युइंगम चबाइए, दिन में एक से दो च्युइंगम चबाइए, यहाँ की मसल्स आपकी मूव करती हैं तो उससे जो भी कॉन्ट्रैक्शन हुआ होता है या अगर डिस्चार्ज गया होता है कान के अंदर तो वो खुल जाता है। कुछ कंडीशन जो इसमें स्पेशली मैं मेंशन करना चाहूँगा, जैसे अगर स्मोकर्स में ऐसा हो रहा है, अगर कोई क्रॉनिक स्मोकर है और उसके कान बंद हो रहे हैं तो उसको डॉक्टर को विजिट कर लेना चाहिए, क्योंकि उस कंडीशन में एक ट्यूमर होता है जिसको बोलते हैं नेजोफेरेंजियल कार्सिनोमा, नाक के पीछे बनता है और उससे कान बंद हो जाते हैं। वो स्पेसिफिकली उसमें यही कंप्लेंट होती है कि ना कान बंद होने शुरू हो जाते हैं स्मोकर्स में। एक और कंडीशन होती है जो छोटे बच्चों में होती है जिसको बोलते हैं एडिनॉइड्स। वो भी क्या करते हैं, नाक के बिल्कुल उस हिस्से में होते हैं जहाँ पर ये ट्यूब आके खुलती है। अगर वो एडिनॉइड बढ़ जाते हैं, बच्चों को सर्दी जुकाम रहता है तो कान परमानेंटली बंद हो जाते हैं और उसमें कान के अंदर पानी भरा रहता है, फ्लूइड भरा रहता है और बच्चे को पेनलेस हियरिंग लॉस यानी कि बिना दर्द का कम सुनने की प्रॉब्लम हो जाती है बच्चे को। ये माँ बाप नोटिस करते हैं, वो उसे बुलाते हैं तो बच्चा सुनता नहीं है। Then people come to know कि हाँ भाई प्रॉब्लम कुछ हो रही है, बट जब हम एग्जामिन करते हैं कान में कुछ नहीं मिलता है। प्रॉब्लम होती है नोज़ के पीछे एक मांस बड़ा होता है, उसका फिर ट्रीटमेंट करा जाता है, उसमें कुछ नेज़ल स्प्रेज दिए जाते हैं और कभी-कभी एक्सट्रीम कंडीशन में हमें उसे ऑपरेट करके ठीक भी करना पड़ता है, जिससे कि कम से कम कान की हेल्थ को बचाया जा सके। अगर कान के अंदर पानी भरा रहता है तो उसकी हड्डियाँ गल सकती हैं, तो जल्दी से जल्दी उसका इलाज किया जाता है। I hope कि मैंने आपके डाउट्स क्लियर कर दिए हैं कि कान ब्लॉकेज होना या कान बंद हो जाने में क्या-क्या किया जा सकता है और क्या-क्या समस्याएं होती हैं। अगर आप पसंद आया है आपको तो प्लीज़ हमारे चैनल को लाइक करें आप, और आगे किसी भी जानकारी के लिए आप और कुछ जानना चाहते हैं तो आप हमें लिख के भेजें। Thank you so much.